उत्तर प्रदेश का बहराइच इस वक्त सुर्खियों में है। वो आप भी जानते हैं क्यों? क्योंकि यहाँ पर भेड़ियों का आतंक देखा जा रहा था। अब आपको लग रहा होगा कि चार भेड़िए पकड़े जा चुके हैं, कल सुबह एक चौथा भेड़िया पकड़ा गया था, इसके बाद अब क्या बचा है? दरअसल अभी भी भेड़ियों का झुंड होना बताया जा रहा है। कल की हमने तस्वीर आपको दिखाई थी जब सुबह पांच बजे भेड़ियों को बामुश्किल पकड़ा जा सका और आज एक बार फिर से टीमें तैनात कर दी गई हैं। राजस्व की बत्तीस टीमें, साथ ही साथ वन विभाग की टीम के पंद्रह कर्मी और पुलिस के दो सौ जवान अभी भी बचे हुए भेड़ियों को ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। अब गांव वाले ये भी बताते हैं कि तीन अगस्त को एक मादा भेड़िया जिसे पकड़ लिया गया था सुरक्षित तरीके से और उसे जंगल ले जाया जा रहा था और इसी दौरान उसकी मौत हो गई थी और उसके बाद से भेड़ियों के हमले लगातार बढ़ रहे हैं। हालांकि दस मार्च के बाद से ही भेड़िए इलाके में नजर आने लगे थे और ये डर लोगों के अंदर काफी महीनों से बना हुआ है क्योंकि कई लोगों को हमला ये कर चुके थे। आपको हमने पहले भी बताया, आठ मासूम बच्चे भेड़ियों का निवाला बन चुके हैं। एक महिला पर भी इसने हमला किया था और अभी भी बताया जा रहा है कि तकरीबन पैंतीस से चालीस ऐसे लोग हैं जिनके ऊपर ये भेड़िए हमला कर चुके हैं। रोज न्यूज़ एटीन पर आप खबरें देख रहे थे, लेकिन अब ये आतंक का पर्याय बन चुके थे क्योंकि लगातार हर दिन सुबह होते ही कोई ना कोई किसी ना किसी गांव से खबर आ जाती थी कि भेड़िए ने किसी परिवार के एक बच्चे को उठा लिया, किसी पर हमला कर दिया, खेत जाते जाने के दौरान किसी पर हमला कर दिया और इन भेड़ियों की वजह से लोगों का घरों से बाहर निकलना मुश्किल था। अब आपको हम ये बताने जा रहे हैं कि आखिरकार अभी भी दहशत का माहौल क्यों है। ग्रामीण जो क्षेत्र है वहां पर जिन लोगों ने देखा है उनका ये कहना है कि भेड़ियों की संख्या आठ से नौ है। चार भेड़िए पकड़े जा चुके हैं, तकरीबन तीन या चार भेड़िए इलाके में घूम रहे हैं। लेकिन वन विभाग की टीम ने जो ड्रोन कैमरे से निगरानी की है उसमें छह भेड़िए नजर आए हैं। चार भेड़िए जो एक साथ नजर आए थे उनको पकड़ा जा चुका है, लेकिन दो भेड़िए अभी भी फरार बताए जा रहे हैं, यानी कि अभी भी इलाके में घूम रहे हैं। भेड़ियों की एक प्रवृत्ति है कि वो जब भी ये जान जाते हैं कि उनकी जान को खतरा है, उस दौरान वो उस क्षेत्र को छोड़कर दूसरे किसी इलाके में शिफ्ट हो जाते हैं। और ऐसा माना जा रहा है वन विभाग की टीम की तरफ से कि शायद ये भेड़िए जो बचे हुए भेड़िए हैं, ग्रामीणों के हिसाब से चार भेड़िए हैं, लेकिन वन विभाग की टीम के हिसाब से दो भेड़िए हैं जो कि अभी भी घूम रहे हैं, ये कहीं दूसरी जगह जा चुके हैं। अब इनको पकड़ना एक बहुत बड़ी चुनौती बन चुका है वन विभाग की टीम के लिए, राजस्व टीम के लिए, क्योंकि इन भेड़ियों को जब तक पकड़ा जाएगा तब तक ऐसा ना हो कि ये किसी और पर भी हमला कर दें या कोई और मासूम इनका निवाला बन जाए। भेड़िए भूखे हैं और ये जो मौसम चल रहा है इस मौसम में भेड़ियों को भूख बहुत ज़्यादा लगती है, परेशान बहुत ज़्यादा हो रहे हैं क्योंकि गर्मी और उमस जैसे जो मौसमी बीमारियां हैं इसके चलते भी आपने देखा होगा ग्रामीण क्षेत्रों में खासतौर पर जो जंगली जानवर होते हैं उनकी दस्तक होती है, उनकी आमद होती है और इस वजह से ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों के लिए भारी मुसीबत हो चुका है अब गाँव में रहना और वहां पर अपने आप को सुरक्षित रख पाना।
आदमी तो सुरक्षा में तैनात है ही, महिलाएं भी घर के अंदर डंडे लेकर सोती हैं। उनको डर लगता है कि ऐसा ना हो दीवार कच्ची है, मकान कच्चा है, दरवाजा अगर लकड़ी का है तो उसको तोड़कर भेड़िए उनके घर के अंदर ना आ जाए और हमला ना कर दें। ये तमाम खबरों के बीच में एक बड़ी जानकारी ये भी है कि भेड़िए बहुत खूंखार दिनों दिन होते जा रहे हैं। इसका कारण क्या हो सकता है, आप जरा सोचिए। अब जो वैज्ञानिक है जो भेड़ियों की प्रवृत्ति को समझते हैं, उनका ये कहना है कि जब भेड़ियों को ये पता चल जाता है कि उनके कुनबे से एक, दो, तीन या चार भेड़िए गायब हो चुके हैं, तो उसके बाद वो और ज़्यादा खूंखार हो जाते हैं। वो और ज़्यादा अपने आप को शक्तिशाली बनाने की कोशिश करते हैं। उनको बहुत अच्छे से पता है कि वो जितना ज़्यादा भोजन, जितना ज़्यादा उनको शिकार मिलेगा, उतना ज़्यादा वो मजबूत होंगे अपने दुश्मन से लड़ने के लिए। और यही कारण है कि भेड़िए और ज़्यादा अब खूंखार होते जा रहे हैं। एक बहुत बड़ी चुनौती वन विभाग की टीम के उन बत्तीस, उन सोलह कर्मियों के लिए, राजस्व के उन बत्तीस कर्मियों के लिए जिन्होंने भेड़ियों को पकड़ने के लिए काफी, काफी मशक्कत की थी। ड्रोन कैमरे से अभी भी नजर रखी जा रही है। और आपको बता दें कि नेपाल की बॉर्डर से सटा हुआ है बहराइच, और बहराइच नेपाल की बॉर्डर से सटा होने के कारण ऐसा माना जाता है कि नेपाल की बॉर्डर के आसपास जंगली जानवरों का ज्यादा आतंक देखा जाता है। और ये भी एक बहुत बड़ा कारण है कि भेड़िए की जो आमद है वो इस इलाके में बहुत ज़्यादा हो गई है। हालांकि ये एक बहुत बड़ी चुनौती अब बना हुआ है वन विभाग के लिए कि किस तरीके से बाकी अन्य बचे हुए भेड़ियों को पकड़ा जा सके। पहली बात तो उन्हें ड्रोन कैमरे से ढूंढना कि कुल कितने भेड़िए हैं, फिर उनके लिए जाल बिछाना, क्योंकि जो चौथा भेड़िया था उसे पकड़ने के लिए कितनी मशक्कत करनी पड़ी है यह हमने आपको कल के वीडियो में दिखाया था। और आपको हमने ये भी बताया था कि इस चौथे भेड़िए को पकड़ने के लिए पूरी की पूरी एक टीम तैनात की गई थी। तकरीबन चौबीस घंटे लग गए थे इसको पकड़ने के लिए, क्योंकि सबसे ज्यादा खूंखार ये चौथा भेड़िया माना जा रहा है। लेकिन वन विभाग का कहना है कि इसके बाद और जितने भी भेड़िए बचे हुए हैं वो इनसे भी कहीं ज्यादा खूंखार होते जा रहे हैं, क्योंकि भेड़ियों की स्थिति को जो, जो इनके दिमाग को समझ पाते हैं, जो उनकी प्रवृत्ति को समझ पाते हैं, उनका ये कहना है कि जो बाकी बचे भेड़िए हैं उनसे ग्रामीणों को और ज्यादा सतर्क रहना है, क्योंकि अगर भेड़ियों ने हमला कर दिया तो इन ग्रामीणों का बच पाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। सभी गांवों में अलर्ट जारी कर दिया गया है। दस मार्च के बाद, दस मार्च के पहले हमले के बाद आज की तारीख तक में तकरीबन पैंतीस से चालीस बहराइच के आसपास के ऐसे गांव हैं जो रात में सोते नहीं हैं, दिन में महिलाएं पहरा देती हैं और इन लोगों का घरों से निकलना मुश्किल हो चला है। यहाँ तक कि जो जंगल से सटे गांव हैं वहां पर तो लोगों ने घर से निकलना ही बंद कर दिया है, और अगर जाते भी हैं तो डंडे के साथ, नुकीले पत्थरों के साथ, हथियारों के साथ जाते हैं।
आपसे भी यही कहना है कि आपको भी खुद को सुरक्षित रखना है, सतर्क रखना है। लेकिन इस वक्त जो एक बड़ा अपडेट ये भी आ रहा है कि भेड़िए जो कि पूरा का पूरा अपना परिवार लेकर चलते हैं और अगर इनका एक सदस्य गायब हो जाता है, एक सदस्य को अगर किसी ने पकड़ लिया तो वो बखिया उधेड़ देते हैं, ऐसा कहा जाता है। जिस इलाके में उनका एक सदस्य रहता है उस इलाके को जाके वो पूरा छान मारते हैं, खाक छान लेते हैं अपने सदस्य को ढूंढने के लिए। और जिन्होंने पकड़ा होता है, अब चूंकि वन, वन विभाग की टीम ने इनको पकड़ा हुआ है, जाल में रखा हुआ है, तो उसको छुड़ा पाना इनके लिए एक बहुत बड़ी चुनौती होगा। लेकिन फिर भी कोशिश यही है कि जल्द से जल्द ही अपने सदस्यों को ढूंढ पाएं और इसके चलते आतंक इनका बराबर देखा जा रहा है। आतंक का पर्याय ये भेड़िए बने हुए हैं। सबसे बड़ा, सबसे बड़ा कारण यही है इस वक्त और ज्यादा डर के रहने का और ज्यादा डर होने का ग्रामीणों में, क्योंकि ग्रामीणों को इनकी प्रवृत्ति मालूम है। ग्रामीण ये जानते हैं कि जब तक इन सभी भेड़ियों को पकड़कर एक साथ ना कर दिया जाए, जब तक ये भेड़िए अपने सदस्यों से ना मिले, परिवार के सदस्यों से नहीं मिल पाएंगे, तब तक ये ग्रामीण क्षेत्रों में इसी तरीके से उपद्रव करते रहेंगे और इसी तरीके से लोगों पर हमला करते रहेंगे। भेड़िए भूखे होंगे तो हमला करेंगे, खूंखार हैं इसलिए भी हमला कर रहे हैं, अपने घर के सदस्यों को ढूंढ रहे हैं इसलिए भी हमला कर रहे हैं, अपने परिवार को खोज रहे हैं इसलिए भी हमला हो रहा है। और इस वक्त भेड़ियों की प्रवृत्ति को समझना बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए, हमने कल भी आपको बताया था कि भेड़ियों का जो झुंड है वो किस तरीके से काम करता है। सबसे पहले जो उम्र दराज भेड़िए होते हैं, ताकत से कमजोर होते हैं लेकिन दिमाग से बहुत तेज होते हैं, वो आगे रहते हैं। उसके पीछे जो ताकतवर भेड़िए होते हैं वो रहते हैं और उनके पीछे जो मादा भेड़ियां हैं, जो छोटे बच्चे होते हैं भेड़ियों के, वो रहते हैं। और सबसे पीछे होता है इनका लीडर, जो कि इस पूरे गैंग को, इस पूरे ग्रुप को लीड करता है कि कैसे कहाँ इनके ऊपर कोई हमला ना कर दे, और इन्हीं के कहने पर ये सारा काम करते हैं। भेड़ियों की सूंघने की क्षमता चौदह किलोमीटर दूर तक होती है और ये पहचान जाते हैं कि इनका घर, इनका जो परिवार का सदस्य है वो कितना दूर है और उन्हें ढूंढते ढूंढते ये लोग पहुंच जाते हैं। हमने कल भी आपको बताया था, भेड़ियों की एक और बहुत खास चीज होती है, सबसे खूंखार इसे इन्हें इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि आप किसी भी जंगली जानवर को सर्कस में आपने देखा होगा, लेकिन आपने कभी भी भेड़ियों को किसी सर्कस में नहीं देखा होगा। आपने किसी भी जंगली जानवर को किसी आदमी के साथ रहते, क्योंकि फॉरेन में बहुत सारे ऐसे वीडियो सामने आते हैं जब शेर और टाइगर्स के साथ भी लोग वीडियो बना लेते हैं, उनको पाल लेते हैं और वो आराम से पल भी जाते हैं। लेकिन भेड़िया एक ऐसा जानवर है, ऐसा जंगली जानवर है जिसे ना कभी गुलाम बनाया जा सकता है, जिसे ना कभी पाला जा सकता है, जिसे ना कभी खाना खिला के भी अपना बनाया जा सकता है, क्योंकि ये कभी इंसानी फितरत से खुश हुए ही नहीं। ये हमेशा उनसे दूर रहते हैं। इनको बहुत अच्छे से पता है कि जो दो पैर का व्यक्ति है वो इनके लिए बहुत खतरनाक साबित हो सकता है, उनको गुलाम बना जा सकता है। और भेड़ियों की ऐसी फितरत ही नहीं है कि वो कभी गुलाम भी बने। और यही कारण है कि भेड़िए कभी भी किसी के अंडर में रहे नहीं हैं। और ना ही अगर आप ये सोचेंगे कि भेड़िए के किसी छोटे से बच्चे को हम बचपन से ले आएंगे और अपने पास पाल लेंगे, उनको खिलाएंगे पिलाएंगे और वो हमारे बन के रहेंगे, ऐसा हो ही नहीं सकता है, क्योंकि उनके, अ, उस बच्चे के जो भेड़िए के जो, अ, पेरेंट्स आएंगे वो उस पूरे इलाके को तितर बितर कर देंगे और अपने बच्चे को उठा के वहां से ले जाएंगे।
बहुत ज़्यादा खासियत होती है भेड़ियों की और इसीलिए ये वन विभाग के लिए, राजस्व टीम के लिए बहुत बड़ी चुनौती बना हुआ है कि इन भेड़ियों से कैसे बचा जाए, इन भेड़ियों से कैसे ग्रामीणों को बचाया जाए, उन मासूम बच्चों को बचाया जाए जो अपने घरों के अंदर दुबके बैठे हैं, घरों से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। इनकी वजह से बच्चों की पढ़ाइयाँ प्रभावित हो रही हैं, इनकी वजह से घरों का सामान नहीं आ पा रहा है, इनकी वजह से लोग अपने कामकाज के लिए नहीं जा पा रहे हैं और इनकी वजह से किसान अपने खेतों में बुवाई नहीं कर पा रहे हैं। न जाने कितनी ऐसी परेशानी, कितनी ऐसी समस्याएं हैं जो ग्रामीण इस वक्त झेल रहे हैं। देखना यही है कि कब तक बाकी बचे अन्य जो भेड़िए हैं जो इलाके में घूम रहे हैं या फिर ये इलाके से कहीं और शिफ्ट कर चुके हैं, इन्हें ढूंढ पाना, इनकी इनकी जगह को लोकेट कर पाना कितनी बड़ी चुनौती रहेगा। देखना यही कि वन विभाग, राजस्व की टीम कब तक इस सफलता को पा पाती है। और बाकी लगातार खबरों के लिए आप देखते रहिए News18 MP Chhattisgarh. नमस्कार।